chattisgarh के नक्सल प्रभावित बस्तर क्षेत्र में Shaheed Gundadhur college of agriculture and research centre ने किसानों की जमीन पर रबर की खेती की है। बस्तर जिले में रबर की खेती पर Shaheed Gundadhur college of agriculture and research station के डीन डॉक्टर आर एस नेताम ने बताया कि रबर को नकदी फसल के रूप में जाना जाता है। रबर बोर्ड कोट्टायम की मदद से हमने रबर की खेती शुरू की है। ढाई एकड़ क्षेत्र में शोध परिणाम अच्छे आए तो हम किसानों को रबर की खेती के लिए प्रोत्साहित करेंगे ताकि वे अच्छी कमाई कर सकें। औसतन प्रत्येक रबर के पौधे की औसत आयु 60 वर्ष होती है। ये पौधा किसान को अपने जीवन काल में दो तीन लाख रुपए कमाने में मदद कर सकता है।
हैं फ्यूचर को लेके?
रबर एक ऐसा क्रॉप है जो केस क्रॉप के रूप में जाना जाता है। जैसे कि हम जानते हैं कि chattisgarh में मुख्य रूप से जो सीरियल क्रॉप बोलते हैं, एक फसली फसल हम लोग लेते हैं और इससे किसानों को बहुत ज़्यादा आमदनी भी नहीं होता है। इसको हम लोग देखते हुए जो रबर बोर्ड कोट्टायाम केरल के सहयोग से यहाँ अनुसंधान के पर्पस से यहाँ ढाई एकड़ में हम लोग स्टार्ट किए हैं और इसका अच्छा परिणाम आता है तो हम इसको किसानों के फील्ड तक पहुंचाएँगे, जिससे कि किसानों की जो माली स्थिति है वो अच्छा सुदृढ़ हो सके। क्योंकि ये जो रबर फसल है वो लंबे समय तक उत्पादन देने वाली फसल है। जैसे कि रबड़ हम प्लांटेशन करते हैं तो ये जो पौधा है लगभग साठ साल तक जिंदा रहेगा और सात साल के उम्र से जो ये आमदनी देते देते लगभग चालीस साल तक ये प्रोडक्शन देते रहेगा। तो ऐसे हम मान सकते हैं कि एक पौधे से लगभग चालीस साल के अंतराल में ये ढाई से तीन लाख तक के एक पौधा उसका एक पौधा जो है ढाई से तीन लाख तक कमाई दे सकता है। तो इस उद्देश्य को लेके हम लोग इसको यहाँ पे उत्पादन करने की योजना बनाए हैं और अच्छा होता है तो इसको हम किसानों के जो जमीन जो खाली पड़े रहते हैं उसमें भी आगे चल के इसको हम शासन के सहयोग से आगे इसको बढ़ाएँगे और जिससे हमारे जो बस्तर के किसान हैं वो अधिक से अधिक आमदनी कमा सकते हैं। इस उद्देश्य से हम लोग जो अपना रबर बोर्ड के सहयोग से हम लोग इसको यहाँ चालू किए हैं और उम्मीद है कि आने वाला समय में ये हमारे बस्तर के लिए काफी उपयुक्त रहेगा। और हम लोग देख रहे हैं कि ये फसल हमें जो रबड़ लगाए हैं एक साल का हुआ है, वो पौधा एक साल में तीन से चार फीट तक अभी तक ग्रोथ लिया है। तो इससे हमको ऐसा लग रहा है कि ये हमारे लिए कारगर साबित होगा और किसानों के लिए भी काफी आमदनी का अच्छा साधन बनेगा, ये हमारा उम्मीद है।
सर अभी कितने एकड़ में लगा है रबर?
हमारे यहाँ अनुसंधान के रूप में हमने हमने ढाई एकड़ में हमारे जो कैंपस है उसमें लगाए हैं और किसानों के फील्ड में भी तीन एकड़ में अभी अनुसंधान के पर्पज से लगाए हुए हैं। हम इसको देखेंगे कि अब सात साल में कितना अच्छा ये इसका जो बढ़वार है होती है, तो इसको हम आगे और एरिया एक्सपांशन करेंगे।
सर।
हाँ, जैसे हम अभी तो ये छोटे से एरिया में हम लगाए हैं, अगर इसमें अच्छा देखते हैं कि प्रोडक्शन अच्छा हो तो इसके अलग अलग जो रबर इंडस्ट्रीज है उसके लिए हम अलग से ट्रेनिंग रखेंगे, जैसे कैसे उसका रबड़ का कलेक्शन करते हैं, उसका कटिंग कैसे करते हैं, उसका जो एग्रोनॉमिकल प्रैक्टिस रहते हैं, उन सब के बारे में हम इसका धीरे सभी किसानों को ट्रेनिंग देंगे। उसका जैसे शेप निकालते हैं, शेप कैसे निकालते हैं, उसको रबर के लिए एक सीट तैयार किया जाता है, वो कैसा किया जाता है, ये सारे ट्रेनिंग हम धीरे धीरे सभी किसानों को देंगे, जिससे वो रबर का जो मूल्य है अच्छा से किसानों को मिल सके। उसमें भी जैसे अलग अलग ग्रेड होता है तो वो सारा चीज हम जैसे हम इसका प्रोडक्शन बढ़ेगा तो यहाँ पे छोटे छोटे इंडस्ट्री भी डालने की संभावना है और ये हम कोशिश करेंगे आगे चल के।